हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं DEEPAK ABHIYANTA स्वागत करता हूं आप सभी को अपने यूट्यूब चैनल ABHIYANTA CLASSES।
तो दोस्त आज के दो बड़े सवाल हैं। पहला सवाल तो है रवि रंजन के द्वारा कि सर रिजल्ट आने के कितने दिन बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, और दूसरा सवाल है आपका एमडी साजिद अली के द्वारा, इनका कहना है कि काउंसलिंग कितना दिन चलेगा दीपक भाई। तो चलिए इस वीडियो में इसी पर चर्चा करेंगे कि काउंसलिंग कितना दिन चलेगा और रिजल्ट आने के कितना दिन बाद काउंसलिंग स्टार्ट होगा। तो वीडियो को अंत तक बने रहिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कीजिएगा। अभी तक हमारे Telegram Group में ज्वाइन नहीं हुए तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया, वहां से जाकर आप Telegram Group में ज्वाइन हो सकते हैं, क्योंकि वहां पर पल पल का अपडेट आपको मिलते रहता है। साथ में हर, हर संडे को, अ, शाम छः बजे से रात दस बजे तक आपको, अ, दोस्तों से लाइव चैट करने का मौका भी मिलता है। चलिए हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो आज के वीडियो में छात्रों का दो मेजर सवाल थे। पहला सवाल था ये कि रिजल्ट कित-, Result के कितने दिन बाद काउंसलिंग हो, यानी रिजल्ट आने के कितने दिन बाद जो है काउंसलिंग स्टार्ट होगा और कितना दिन तक काउंसलिंग चलेगा। ये दो सवाल है, तो दोनों सवाल का पोस्टमार्टम हम करने जा रहे हैं। तो जैसा कि आप सबको पता है, बता दिया है कि अमीन Kanungo Clerk एवं ASO का रिजल्ट जो है सितंबर के अंतिम सप्ताह में आने की संभावना है और यहाँ पर 10,101 पद है। तो आपको मैंने पहले ही बता दिया है कि इसका 3 गुना काउंसलिंग में बुलाया जाएगा, यानी 30,303 कैंडिडेट को काउंसलिंग में बुलाया जाएगा, टोटल 30,303 को अमीन Kanungo Clerk एवं ASO का, ठीक है। तो पहला सवाल ये था कि रिजल्ट आने के कितना दिन बाद काउंसलिंग होगा, इसलिए यह सवाल पूछा गया है क्योंकि आ, मतलब कुछ छात्रों का ये होगा कि रिजल्ट आएगा तब हम डॉक्यूमेंट वगैरह सजा लेंगे, कॉलेज में किसी का होगा वहाँ से लेकर आएंगे, है ना, इस तरह का। तो देखिए रिजल्ट आने के 10-15 दिन के बाद आपका काउंसलिंग स्टार्ट हो जाएगा। मिनिमम मान के चलिएगा 10 दिन, 10 दिन के बाद जो है आपका काउंसलिंग स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। और दूसरा सवाल ये है कि कितना दिन तक काउंसलिंग चलेगा। तो देखिए टोटल काउंसलिंग में बुलाया जाएगा 30,303 को, ठीक है। मतलब छात्र नहीं पूरा होगा तो उससे कम भी बुलाया जाएगा, ठीक है, लेकिन आ, मैंने 3 गुना मान के चला है। तो, तो देखिए कितना दिन काउंसलिंग चलेगा, तो मान के चलिए कि काउंसलिंग जो होगा आईएएस भवन पटना में होगा, ठीक है। तो वहाँ पर मान के चलिए कि 1000 भी डेली काउंसलिंग में बुलाता है तो आपको लगेगा 30,000 काउंसलिंग कराने में 30 दिन। अगर डेली 500 काउंसलिंग में बुलाता है तो आपको लगेगा 60 दिन, यानी 1000 बुलाएगा तो लगेगा 1 महीना और 500 बुलाएगा तो लगेगा 2 महीना। तो आप मिनिमम मान के चलिएगा कि काउंसलिंग ख़त्म होने में 1 महीना टाइम लगेगा, लेकिन इससे ज़्यादा ही लगेगा मेरा ख्याल है। तो मोटा मोटी मान के चलिए कि आपको एक से डेढ़ महीना तक काउंसलिंग चलेगा। हालांकि काउंसलिंग लिस्ट आने के बाद उसमें पता चलेगा कि कब से कब तक डेट दिया गया है उसके अनुसार, लेकिन संभावित यही है कि एक से डेढ़ महीना काउंसलिंग आपको इन चारों पोस्टों के लिए चलेगा। ठीक है, अब आज के सवाल इतना ही। हम उम्मीद करते हैं आप समझे होंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you, धन्यवाद।